दोस्तों, आज के इस video में हम water Tank कनेक्शन किस तरह किया जाता है, उसमें क्या क्या सामान लगता है, उसे किस तरह फिट करना होता है, इनलेट कनेक्शन, आउटलेट कनेक्शन और फ्लो कनेक्शन किस तरह करना होता है, ये सब कुछ आज के इस video में हम काफ़ी आसान तरीके से सीखने वाले हैं। तो FITTING से पहले हमें क्या क्या सामान लगने वाला है FITTING में, हम वो देख लेते हैं। ये हमारे पास एक इंची यूपीवीसी सामान है जिसे आज हमें इस टैंक को फिट करना होगा। ये हमारे पास एक हज़ार लीटर का एक टैंक है। हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं दो पाइप है, एक इनलेट पाइप है, एक आउटलेट पाइप है और उस तरफ भी हमारा एक पाइप आने वाला है जो सिर्फ एक पॉइंट के लिए आने वाला है। उसकी यहाँ पे हमें FITTING करना है। तो हमें उसकी FITTING किस तरह करना है वो हम देख लेते हैं। ये हमारे पास सामान है जो आज हमें FITTING में लगने वाला है। सबसे पहले हमें जो FITTING में सामान लगने वाला है, ये हमारे पास एक सेंटेक्स कनेक्शन है, ये एक इंच कनेक्शन है जो आज हमें FITTING में लगाना होगा, जिससे हमारा जो कनेक्शन होता है वो इसी से होता है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक इंच एक एफ टी ए है, U P V C F T A. आप देख सकते हैं कनेक्शन में हमें इसको कसना होती है इस तरह से। ये हमारे पास एक यूनियन है जो एक इंच का है, जो आज हमें कनेक्शन में लगने वाला है। अगर आपको टंकी को कहीं से अलग करना हो जॉइंट को, तो आप इस यूनियन को लगा सकते हैं। टंकी को आपको कनेक्शन से अलग करना हो तो आपको लाइन काटना नहीं पड़ेगी, इस तरह से खुलकर टंकी को हमारी लाइन से अलग हो जाता है। आप ये यूनियन लगा सकते हैं। ये हमारे पास एक इंच एक टी है, यूपीवीसी टी। कहीं पर हमारे एयर पाइप के लिए आपको कहीं पर कनेक्शन ले जाना हो, एक इंच का इस टी का हमें यूज़ करना होता है। ये हमारे पास एक इंच का एक गेट वाले जो कनेक्शन पानी ऑन ऑफ के लिए बंद चालू के लिए हमें लगाना होगा। ये हमारे पास एक इंच के यूपीवीसी एल्बो है जो आज हमें कनेक्शन में लगने वाली है। ये केपलॉन टेप है, आपको कहीं पर भी थ्रेड इस तरह से हमारे पास जो कनेक्शन है आपको थ्रेड पर कसना हो तो आप इसको यहाँ पे इस तरह से कसें जिससे हमारी लाइन लीकेज नहीं होगी। ये हमें आधा इंच का सामान भी इस FITTING में लगने वाला है। जो हमारा इनलेट पाइप है वो आधा इंच का पाइप है, जो टंकी भरने के लिए जो हमें कनेक्शन लाए वो आधा इंच का करना होगा हमें। तो चलिए हमने सामान देख लिया है, अब हम यहाँ पे कनेक्शन के लिए पाइप देख लेते हैं। देख सकते हैं हमारे पास जो एक इंच का पाइप है, आउटलेट पाइप है, ये इनलेट पाइप है। यहाँ पे हमें इसका कनेक्शन करना होगा और एक पॉइंट हमें उस तरफ भी ले जाना होगा। उस तरफ हमारा एक पॉइंट है बेसिंग के लिए नीचे की ओर, तो वहाँ पर हमें इसी कनेक्शन से उसका भी कनेक्शन करना होगा। तो चलिए यहाँ पे हमें कनेक्शन से सबसे पहले इस टंकी में होल करना होगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक जे आई पाइप को गर्म करना होगा। ये हमारे पास निपल है, आधा इंच की निपल है, ये हमें इनलेट पाइप में लगने वाली है। यहाँ पे हमें इनलेट का कनेक्शन करना होगा और इस तरफ यहाँ पे हमारा ओवरफ्लो का कनेक्शन आने वाला है और नीचे की ओर जो हमारा कनेक्शन आने वाला है वो यहाँ पे एक इंच का कनेक्शन आने वाला है। तो यहाँ पे इसके होल करने के लिए हमें एक निपल की ज़रूरत होगी जो हमें गर्म करना होगी। आप निपल को इस तरह गर्म कर लें। आपके पास अगर गैस हो तो आप गैस पे भी गर्म कर सकते हैं। आपको इसको अच्छे से गर्म कर लेना है ताकि हमारे टंकी में जो कनेक्शन है वो आसानी से हो सके। आपको इसको गर्म करके प्लायर से अच्छे से घुमा लेना है।
आपको आपको हाथ को सही रखना है, कहीं से बांका नहीं करना है। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कनेक्शन हो चुका है। आपको पाइप को अच्छे से गर्म करके इसको आरी से साफ कर लेना है। ये हमारे पास एक इंच का आउटलेट का कनेक्शन हो चुका है। यहीं से हमारा पानी बाथरूम में जाने वाला है। अब ऊपर की ओर हमें यहाँ पे इनलेट का कनेक्शन और ओवरफ्लो का कनेक्शन करना होगा। तो यहाँ पे ऊपर जो हमें पाइप का जो होल करना है वो आपको आधा इंच का करना है। आपके पास जितना आधा इंच का या पौन इंच का पाइप हो तो आपको उस हिसाब से आपको यहाँ पे होल करना है। और इस तरफ हमारे यहाँ पर ओवरफ्लो का पाइप आने वाला है। अब यहाँ पे हमारा कनेक्शन किस तरह किया जाएगा वो हम देख लेते हैं। हमारे पास एक सेंटेक्स एक इंच कनेक्शन है। आपको वाशर को और बोल्ट को इस तरह खोल के यहाँ से बाहर के उस कनेक्शन को फिट कर लेना है। आपको इसको अच्छे से टाइट करना है। अब इस वाशर को और इसको हमें यहाँ पे अंदर की ओर से अच्छे से कसना होगा। यहाँ से अंदर की ओर हमारे जो कनेक्शन का पॉइंट है वहाँ पे आपको वाशर लगा के इसको अच्छे से टाइट कर देना है। आपको इसको अच्छे से पानी से टाइट करना है ताकि कहीं से लाइन हमारी लीकेज ना हो। देख सकते हैं यहाँ पे हमने सेंटेक्स का कनेक्शन किस तरह किया है। अब यहाँ से बाहर की ओर हमें एक पाना लेकर इसको अच्छे से टाइट करना है ताकि हमारी लाइन कहीं से लीकेज ना हो। आपको इसको सिर्फ इतना ही कसना है जितना हमारा जो वाशर लगा हुआ है वाशर बाहर ना आए, फटे नहीं। हमारा पास एक टंकी का कनेक्शन है, उस तरफ एक बेसिन का कनेक्शन आने वाला है। वहाँ पर हमारे सिर्फ एक ही पॉइंट का कनेक्शन है, इसलिए हम यहाँ पे एक ही कनेक्शन से दोनों पॉइंट को कनेक्शन करने वाले हैं। अगर आपके पास दो बाथरूम हो तो उसके लिए आप इस तरह से दो कनेक्शन कर सकते हैं टंकी में। आपको उसको यहाँ पे ज्वाइन नहीं करना है, सिर्फ हमारे पास एक ही पॉइंट है तो उसको हम यहीं पर ज्वाइन कर रहे हैं इसी कनेक्शन से। तो चलिए अब इसका कनेक्शन किस तरह किया जाएगा। सबसे पहले हमें यहाँ पे इस कनेक्शन पे कैप्लन टेप को अच्छे से लगा लेना है। आपको कैप्लन टेप को सही से लगाना है। इससे क्या होता है, हमारी लाइन की जो लीकेज की प्रॉब्लम होती है वो नहीं होती है। आपको जो थ्रेड होते हैं वहाँ पे इसको कैप्लन टेप को अच्छे से फिट कर लेना है। उसके बाद हमारे पास एक inch U P V C F T A है, हम इसको यहाँ पे अच्छे से पानी से टाइट कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ से हमें पाइप को आगे की ओर ले जाना होगा। तो यहाँ पे हमें एक इंच की एल्बो लगने वाली है। हमें यहाँ पे इसकी नपती करके इस पाइप की कटिंग करके इसकी FITTING कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें सुलेशन से इस एल्बो को चिपका लेना है। आपको सुलेशन सही से लगाना है, वरना जो लीकेजिंग की प्रॉब्लम होती है आपको सुलेशन सही से नहीं लगाने की वजह से होती है। अगर आप सुलेशन सही से नहीं लगा पाएंगे तो हमारी लाइन लीकेज होगी। तो आपको सुलेशन लगाने का काफ़ी ध्यान रखना है। देख सकते हैं यहाँ पर हमारे एल्बो की FITTING हो चुकी है। अब उस तरफ आगे की ओर हमें एक यूनियन लगने वाला है, जो अगर हम टंकी के जॉइंट को अगर हमें अलग करना हो इस टंकी को, टैंक को इस लाइन से, तो यहाँ पर हमें एक यूनियन लगाना होगा। टंकी सफाई के लिए और भी अगर हमारे पास कुछ काम होते हैं तो हमें टंकी को अलग करना होती है। तो यहाँ पे इस यूनियन की हम FITTING कर लेते हैं।
आपको यूनियन लगाने के बाद थोड़ा सा इसको घुमा लेना है पाइप को ताकि हमारा सोल्यूशन सही से लग सके। तो चलिए यहाँ पे हमारी यूनियन की FITTING हो चुकी है। अब आगे की ओर यहाँ पे हमें एक टी लगाना होगी नीचे की ओर, जिसका कनेक्शन हमारे एक बेसिन के लिए, एक बाथरूम के लिए, ऊपर एयर पाइप के लिए भी आने वाला है। तो यहाँ पे हमें ऊपर की ओर भी एक टी लगाना होगी, जिसका कनेक्शन आप देख सकते हैं हमें किस तरह करना है। ऊपर की ओर हमारा एयर पाइप जाने वाला है, वहाँ पे उस तरह बेसिन के लिए, इस तरह बाथरूम के लिए कनेक्शन इसका करना होगा हमें। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे इसकी नपती करके इसकी पाइप की कटिंग करके इसको चिपका लेते हैं।
आपको पाइप काटने का काफ़ी ध्यान रखना है, आपको पाइप सही से काटना है, कहीं से बांका नहीं काटना है। तो हम इस टी को इस पाइप में फिट कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमें ऊपर की ओर भी एक टी लगने वाली है, जिसका कनेक्शन हमें यहाँ इस तरफ यूनियन में करना है। एक पाइप एयर पाइप के लिए करना है, उस तरफ एक बेसिंग पॉइंट के लिए करना है और इस तरफ हमारा एक बाथरूम का पॉइंट होने वाला है। तो हमें किस तरह की FITTING करना होगी। तो चलिए सबसे पहले हम इस टी को इस टी में ज्वाइन कर लेते हैं। हमें इसके पाइप को फिट करके आपको सिर्फ पाइप उतना ही काट लेना है जितना इस टी में फिट हो सके। हम इसके पाइप की जब भी हम पाइप की कटिंग करते हैं तो आपको नपती से करना है। तो हम यहाँ पे इसको इंसुलेशन लगा के इस यूनियन के लिए कनेक्शन के लिए इस टी को फिट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा यूनियन से कनेक्शन आने वाला है। तो हम यहाँ पे इस तरफ हमें एक गेट वाल भी लगाना होगा। एक गेट वाल की हमें FITTING यहाँ पे कर लेना है पानी बंद चालू के लिए। अगर बाथरूम में हमें कोई काम नल वगैरह चेंज करना होते हैं तो हमें टंकी लाइन को बंद करना होती है, उसके लिए हम यहाँ पे गेट वाल लगा रहे हैं और उस तरफ भी हमारा एक गेट वाल आने वाला है। तो चलिए यहाँ पे इसकी हम पाइप कटिंग करके इस गेट वाल की FITTING कर लेते हैं। यहाँ पे हमें इंसुलेशन लगा के इस गेट वाल को फिट कर लेना है। अब इस गेट वाल में हमें इस टी को फिट करना होगी। एक कनेक्शन हमारा इस तरफ हमें करना है।
तो चलिए इस टी को हम इस गेट वाल में फिट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा एक गेट वाल का कनेक्शन हो चुका है। अब इसी तरह हमारे पास जो दूसरा गेट वाल आने वाला है बेसिंग के पॉइंट के लिए, उस तरफ हमारा एक सिंगल पॉइंट है, तो उसके लिए हमने यहीं से लाइन को ज्वाइन किया है। अगर आपके पास ज़्यादा पॉइंट हो तो आपको उस टंकी में, टैंक में अलग से कनेक्शन करना होगा, इस तरह ज्वाइन नहीं करना है। हमारे पास सिर्फ एक ही पॉइंट है तो हम उसका कनेक्शन यहीं से कर रहे हैं। इससे हमारे जो नल की लाइन में कोई भी प्रेशर में फ़र्क नहीं पड़ेगा। चलिए यहाँ पे इस टी को हम इस यूनियन में फिट कर लेते हैं। यहाँ पे आपको पाप से नाप के इसकी कटिंग कर लेते हैं। चलिए इस पाइप को हम इस टी से यूनियन का कनेक्शन कर लेते हैं, जिससे हमारा टंकी का कनेक्शन हो जाएगा। इस तरह भी हमें इंसुलेशन लगा के इस पाइप को यूनियन में फिट कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा टैंक का कनेक्शन हमने किस तरह किया है। अब यहाँ पे उस तरफ हमें एक बेसिंग के लिए पॉइंट है, तो उसका कनेक्शन हमें इसी लाइन से करना होगा। आप देख सकते हैं वहाँ पर एक एल्बो लगी हुई है, वहाँ से इसका कनेक्शन ला के हमें इस गेट वॉल में करना है। तो चलिए हम इसकी FITTING कर लेते हैं। यहाँ पे हमने पाइप की कटिंग कर ली है। अब यहाँ से इस पाइप को हमें उस तरफ उस गेट वाल में कनेक्शन करना होगा। तो यहाँ पे हमें एक एल्बो लगने वाली है, तो आपको इंसुलेशन लगा के इस एल्बो को फिट कर लेते हैं और वहाँ पे हमें इस गेट वाल में इस कनेक्शन को फिट करना होगा। नीचे की ओर हमारा एक पॉइंट आने वाला है, तो यहीं से हमने एक ही टंकी इसका कनेक्शन किया है। अगर आपके पास ज़्यादा पॉइंट हो तो आप टैंक में एक कनेक्शन और करें अलग से, आप ज्वाइन नहीं करें अगर आपके पास ज़्यादा पॉइंट हो। तो चलिए इस एल्बो को हम यहाँ पे फिट करके गेट वाल की FITTING कर लेते हैं। यहाँ पे इस एल्बो को हम यहाँ पे इस एल्बो में चिपका लेना है।
देख सकते हैं यहाँ पे हमारा दो एल्बेस्टर का कनेक्शन हो चुका है। वहाँ से हमें हमारे पास जो गेट वाला आने वाला है उसके हमें यहाँ से इसको पाइप को ज्वाइन कर देना है। तो पहले हम यहाँ पे इस पाइप को इस एल्बो में इस तरह फिट कर लेते हैं, फिर उस तरफ जाके हम उसके पाइप की कटिंग करके गेट वाल में उसकी FITTING कर लेंगे। तो चलिए अब यहाँ पे हमें इस पाइप को गेट वाल में फिट करना होगा। तो यहाँ पे हमें इस पाइप की सबसे पहले इस गेट वाल से नपती करके हमारा पाइप जितना भी इसमें गेट वाल में बैठने वाला है वहाँ पे आपको इस तरह से इसकी नपती करके इसकी पाइप की कटिंग कर लेना है। चलिए हम यहाँ पे इसको सोल्यूशन लगा के इस गेट वाल में फिट कर लेते हैं, जिससे हमारा जो बेसिंग के लिए और बाथरूम के लिए जो पॉइंट आने वाला है उसकी FITTING COMPlETE हो चुकी है। यहाँ पे हमारी देख सकते हैं हमने कनेक्शन यहाँ पे किस तरह किया है। अब यहाँ पे ऊपर की ओर हमें एयर पाइप के लिए एक पाइप खड़ा करना होगा। तो यहाँ पर हमारे पास एक पाइप है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पाइप जो हमारे जो टैंक होता है उसे आपको एक से डेढ़ फीट ऊपर की ओर करना है, जिससे हमारे टैंक की जो पानी की जो एयर है वो इस पाइप से निकल जाए। इससे क्या होता है, एयर पाइप खड़ा करने से हमारे जो पानी का जो प्रेशर होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। तो चलिए यहाँ पे एयर पाइप की FITTING भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आपको इस एयर पाइप को इस टैंक से एक से डेढ़ फीट ऊपर रखना है। अब यहाँ पे हमने नल का कनेक्शन भी कर लिया है। दोस्तों हमारा video काफ़ी बड़ा हो गया है, इसलिए हमने यहाँ पे आपको कनेक्शन करके नहीं बताया, डायरेक्ट हमने इस कनेक्शन को इस टैंक में फिट कर लिया है। और यहीं से हमने एक ओवरफ्लो का कनेक्शन निकाल के इस तरह इसकी FITTING की है। आपको एयर पाइप के लिए जहाँ पर भी हमने जो कनेक्शन किया है आपको इस तरह एल्बो चिपका के उस टैंक में फिट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। चलिए अब हमने यहाँ पे कनेक्शन किस तरह किया है हम समझ लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने एफ टी एक एल्बो लगा के एक यूनियन लगाया है और इस तरफ हमने एक एयर पाइप के लिए एक टी लगाई है। नीचे नीचे की ओर हमने इस तरफ एक गेट वाल और उस तरफ एक गेट वाल लगाया है। आज की इस video में काफ़ी आसान तरीके से बताया दोस्तों। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।